आज मैं आपके साथ चाट की रेसिपी शेयर करूँगी क्योंकि मुझे चाट बनाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है और बनाने के साथ इसे खाना भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं आज आपके साथ स्टफ्ड टिकिया की रेसिपी शेयर करूँगी, जो एकदम करारी बन करके तैयार होगी और एकदम स्ट्रीट स्टाइल टिकिया बनाएँगे, जो कि सुपर टेस्टी लगेगी देखने में और खाने में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और मेरे शहर में बहुत ज़्यादा बरसात हो रही है और बच्चों की भी छुट्टी थी तो बच्चे तो आज खुशी से उछल पड़े कि अच्छा आज आप टिकिया बनाएँगी? तो मैंने कहा कि हाँ। तो देखिए सबसे पहले मैंने करीबन दो कटोरी चने की दाल को भीगने के लिए छोड़ दिया था तो मैंने इसे तीन से चार घंटे पहले भिगो लिया था। इसके बाद मैंने इसे धो करके डाल दिया है कुकर के अंदर, साथ में मैंने एक चम्मच नमक डाला है और डेढ़ से दो कटोरी मैंने इसके अंदर पानी डाला है। अब क्या करेंगे ना कि इसे फ्लेम के ऊपर चढ़ा देंगे। तो अगर आप दाल को रात में भिगो दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और नहीं तो आप क्या करें कि गर्म पानी में इसे फटाफट भिगो दें तो ये दो से तीन घंटे में आराम से फूल जाएगी। अब मैंने चार से पाँच आलू उबाल लिए हैं और आलू उबालने के बाद मैंने इसे फ्रीज़ में रख दिया था दो घंटे के लिए। तो देखिए, आप फ्रीज़ में आलू रख देंगे ना तो उससे क्या होगा ना कि टिकिया हमारी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। अब आलू को छील करके और मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। उससे क्या होता है ना कि टिकिया बिल्कुल भी नहीं फटती है। साथ ही में मैंने इसके अंदर एक चम्मच नमक, काली मिर्च डाली है। तीन से चार चम्मच मैंने इसके अंदर कॉर्नफ्लोर डाला है और साथ में तीन से चार चम्मच मैंने इसमें चावल का आटा डाला है। तो चावल का आटा डालने से है ना टिकिया बहुत ही क्रंची बन करके तैयार होती है। अगर आप कभी टिकिया बनाएँ तो इसी तरीके से बनाएँ। अब क्या करेंगे कि इस डो को हम तैयार करेंगे और तैयार करने के बाद इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी और जब हम टिकिया बनाना शुरू करेंगे उस समय इसे फ्रिज से बाहर निकालेंगे। तो इसके ऊपर मैंने हल्का सा चावल का आटा छिड़क दिया है और इसे फ्रिज में रख दिया है। इधर हमारी दाल भी अच्छी तरीके से उबल गई है, यानी कि आपको दाल में सिर्फ़ दो सीटी लगानी है। दाल को बहुत ज़्यादा सीटी लगा करके इसको दाल नहीं बनानी है, आपको मतलब चने इतने उबालने हैं कि ये खड़े खड़े रह जाएँ, यानी कि चने की दाल में आपको सिर्फ़ दो सीटी लगानी है। तो देखिए इस तरीके से चने की दाल बिल्कुल खड़ी खड़ी रह गई है तो मैंने इसे छान करके साइड में रखा है। अब क्या करेंगे कि एक चटनी तैयार करते हैं, क्योंकि चाट बिना चटनी के अधूरी रहती है। तो सबसे पहले मैंने एक मुट्ठी लगभग धनिया ले लिया है तो आप धनिया ताज़ा और हरा पत्तीदार लें, पीला धनिया बिल्कुल भी ना लें। अब मैंने दो हरी मिर्च को भी मोटा मोटा काट करके और इसे डाल दिया है धनिया के साथ जार के अंदर। और अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे तो देखिए मैंने एक चम्मच इसमें जीरा डाला है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर नमक डाला है, साथ में थोड़ा सा नींबू का रस डाला है खट्टे के लिए और उसके बाद मैंने इसके अंदर बीकानेरी भुजिया डाली है। तो आप जो भी ब्रांड खाना चाहते हैं, आप वो ब्रांड इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन आप भुजिया डालेंगे तो उससे खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और हमारी चटनी बन करके तैयार हो गई है। लेकिन इस चटनी को हमें थोड़ा सा पतला रखना है तो मैंने इसमें और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था जार को धो करके और हमारी चटनी बन करके तैयार हो गई है। तो ये तो बन गई हरी चटनी और इसके साथ खाने के लिए मैं आज इमली की चटनी बनाऊँगी। तो देखिए इमली को मैंने दो से तीन घंटे पहले ही पानी में भिगो करके रखा था।
अगर आपको तुरंत इस्तेमाल करना हो तो आप इसे गर्म पानी में भिगोएँ। अब इमली को मसल करके मैं इसे छलनी से छान लूँगी और उसके बाद मैंने इसे चढ़ा दिया है फ्लेम के ऊपर। अब इसके अंदर थोड़े से हमें मसाले ऐड करने हैं ताकि हमारी चटनी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हो। तो देखिए मैं आज इसके अंदर चीनी डाल करके बनाऊँगी। अगर आप गुड़ से बनाना चाहें तो आप गुड़ से भी बना सकते हैं। तो करीबन मैंने इसमें पाँच से छः चम्मच चीनी डाली है, आधा चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच ही मैंने इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर डाला है, आधा चम्मच काली नमक का पाउडर डाला है और उसके बाद मैं इसके अंदर थोड़ा सा सौंठ है इसे ग्रेट करके डालूँगी। अगर आप अदरक डालना चाहें तो आप अदरक भी डाल सकते हैं, लेकिन ये डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा रहेगा। साथ में मैंने भुने हुए जीरे का और काली मिर्च का पाउडर डाला है तीखेपन के लिए। अब क्या करेंगे ना कि इसे अच्छी तरीके से उबलने देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। जब तक ये उबलता है तब तक क्या करते हैं ना, इधर थोड़े से और हम तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने दो मिर्च ली है, साथ ही में मैंने पाँच से छः काजू लिए हैं और किशमिश ली है। तो क्या होता है ना कि मार्केट में तो आपको काजू और किशमिश डाल करके नहीं मिलते, लेकिन अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो आप काजू किशमिश ज़रूर से बारीक बारीक कट करके इस्तेमाल करें। और देखिए इधर हमारी चटनी बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है। तो चटनी इसी तरीके से गाढ़ी रहनी चाहिए। पाँच से सात मिनट अगर आप उबालेंगे तो उसके बाद चटनी हमारी इस तरीके से बन करके तैयार हो जाएगी। साथ में मैंने इसके ऊपर से डाले हैं खरबूजे के बीज, क्योंकि चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगे और देखने में भी बहुत ही अच्छी लगे। और इसे रख देंगे साइड में और मैंने पैन चढ़ा लिया है और पैन के अंदर डाला है मैंने सरसों का तेल। तो हमें ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें सिर्फ दो से तीन चम्मच सरसों का तेल का इस्तेमाल करना है। आधा चम्मच मैंने इसके अंदर जीरा डाला है। जीरा जब क्रैकल होने लग जाए उसके बाद मैंने इसके अंदर हींग डाल दी है। बारीक कटी हुई मैंने हरी मिर्च डाली है और हरी मिर्च को हमें बिल्कुल ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अगर आप अदरक खाते हो तो आप अदरक ज़रूर से ऐड करें, लेकिन मैं अदरक नहीं खाती हूँ इसलिए मैंने स्किप किया है। साथ ही में मैंने इसके अंदर काजू और किशमिश जिसे हमने बारीक काट करके रखा था इसको हमें डाल देना है और इसे आपको एक से दो मिनट तक हल्के फ्लेम पर चला लेना है, यानी कि फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। उसके बाद मैंने जो बॉयल्ड चने की दाल थी इसे भी डाल दिया है इसके अंदर। और चने की दाल डालने के बाद आपको इसे एक से दो मिनट तक इस तरीके से चला लेना है। चने की दाल को आपको ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, यानी कि ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है। एक से दो मिनट इसे फ्लेम के ऊपर चढ़े रहने देंगे और तब तक हम कर लेंगे। तो इधर मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है और इसे बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। तो क्या होता है ना कि टिकिया के अंदर पनीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरीके से मैंने पनीर को काट लिया है और इसे डाल दिया है चने की दाल के अंदर। और उसके बाद हमें क्या करना है ना कि इसे मिक्स कर लेना है। और बच्चों को तो पनीर होता है या चीज़ होता है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। और देखिए अब मैंने इसके ऊपर डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। साथ ही में मैंने इसके अंदर लाल वाली मिर्च डाली है। अगर आप तीखी मिर्च खाते हो तो ज़रूर से ऐड करें।
साथ में मैंने इसके ऊपर से डाला है गरम मसाला, काला नमक डाला है, थोड़ा सा मैंने इसके अंदर भुने हुए जीरे का और काली मिर्च का पाउडर डाला है। अगर आप अमचूर खाते हैं तो ज़रूर से अमचूर ऐड करें तो मैंने इसके अंदर अमचूर भी मिला दिया है और इसे क्या करना है ना कि अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है, यानी कि भून लेना है। तो दो से तीन मिनट में आप इसे भूनेंगे ना तो इसके क्या होता है ना कि मसाला अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। अब पैन में चढ़ा दिया है मैंने तेल तो मैंने ये रिफाइंड तेल में मैं इसे बनाऊँगी। अगर आप घी में बनाना चाहें तो आप घी में भी बना सकते हैं, बहुत जगह टिकिया घी में मिलती है, घी से बनाई हुई टिकिया का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब क्या करेंगे ना कि जो आलू वाला डो हमने बना करके रखा था, इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला हमें इस तरीके से डाल करके और इसे इस तरीके से मिक मतलब मोड़ लेना है, यानी कि पैक कर देना है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसके अंदर ज़्यादा आपको फीलिंग नहीं करनी है, नहीं तो क्या होता है ना, ये टिकिया हमारी फटने लग जाएगी। तो एक बार में आप चार से पाँच टिकिया बना करके रखें और इधर हमारा तेल गर्म हो गया तो जब तेल गर्म हो उसके बाद ही आप इसके अंदर टिकिया डालें। आप ठंडे तेल में टिकिया बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो क्या होगा ना कि हमारी टिकिया बिल्कुल भी करारी बन करके तैयार नहीं होगी और ना इसमें उतना अच्छा कलर आएगा। अब टिकिया को डाले हुए तेल के अंदर मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं तो आप इस तरीके से दो पलटों की मदद से इसे इस तरीके से पलट दें। नहीं तो क्या होगा ना कि अगर आप एक चमचे से इसे पलटेंगे तो आपके ऊपर तेल भी उछल करके आ सकता है तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें। तो आप बिल्कुल सावधानी से मतलब इस काम को करें, क्योंकि इसमें बहुत बार तेल उछल करके हमारे ऊपर आ जाता है। और फ्लेम को आपको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखना है और इस तरीके से आपको टिकिया सेक लेनी है। तो क्या करें ना कि अब ये टिकिया हमारी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गई है तो मैं इसे धीरे धीरे करके तेल में से निकाल लूँगी। लेकिन आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आपको और करारी टिकिया बनानी है, उसके लिए कुछ और टिप्स हैं तो मैं अभी आपको बताती हूँ। तो देखिए, एक बैच तो मैंने निकाल लिया है और दोबारा में हम इसके अंदर टिकिया वापस डाल देंगे। तो दो से तीन बैच में मेरी सारी टिकिया बन करके तैयार हो गई थी। और आप सुनिए, देखिए इसकी कितनी क्रंची आवाज़ है, ये बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हुई है। अब क्या करेंगे ना कि इस तरीके से पटेटो मैशर से मैंने इसे दबा दिया है और दूसरी तरफ एक तवा और चढ़ाया है ताकि ये टिकिया हमारी फटाफट से बन करके तैयार हो जाए। तो एक तरफ हमारी टिकिया सिकती रहेगी और इधर दूसरी तरफ हमारी टिकिया इस तरीके से आप दबाव लगा करके और तवे के ऊपर टिकिया जब तक गोल्डन ब्राउन अच्छी तरीके से एकदम खस्ता नहीं हो जाए तब तक आप इसे दूसरे वाले तवे पर आराम से सेकते रहेंगे। तो उससे क्या होगा ना कि सभी लोगों को आराम से टिकिया खाने में मिल जाएगी। मतलब ऐसा होता है ना कि बहुत बार लोग खाने वाले ज़्यादा हो जाते हैं और टिकिया बनाने में टाइम लग जाता है। तो इस तरीके से आप दो तवे चढ़ा करके बनाएँगे ना तो टिकिया बनाने में आपको कुछ भी परेशानी नहीं होगी। नहीं तो बहुत लोगों को ऐसा लगता है टिकिया बनाना तो बहुत सिरदर्दी का काम है, लेकिन अगर इस तरीके से बनाएँगे तो सभी लोग एकदम बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे और सभी लोग आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। तो देखिए टिकिया बन करके हो गई है तैयार और लगा दी है प्लेट। अब लेके जा रही हूँ बच्चों के लिए। तो अब मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.